अगले दिन सुबह होते ही हम निकल जाते हैं एक ऐसे एडवेंचर के लिए जो हम लाइफ में पहली बार करने वाले थे अपने गेर्स कलेक करके हम बोड कर लेते हैं स्पीड बोड और कुछ ही देर में पहुच जाते हैं समंदर के बीच जहां हमारा वेलकम करते हैं डॉल्फिन्स इसके पहले डॉल्फिन्स हमने बस मूवी में देगी थी इसलिए पहली बार रियल में देखके बहुत खुशी मिलती है फिर हम आगे बढ़ते और बहुत जाते हैं शार्क के साथ स्नॉक्लिंग करने पहले तो मेरी पानी में जाने से फट रही होती है क्योंकि मुझे स्विमिंग नहीं आती लेकिन लाइफ जैकेट पहन के जैसे मैं पानी में जाता हूँ शार को पैरो के नीचे रेख और फट जाती है उपर से मेरी स्नॉक्लिंग गेर में पानी भर जाता है काफी मैंने के बाद जब मैं थोड़ा स्टेविल होने लगता हूँ तो पानी के अंदर का नजारा बहुत ही खुबसूरत नजर आता है जो भी था ये एक्सपीरिंस बहुत ही जादा मज़ेदार और एक्साइटिंग था